अब हमारा कोर्स भी लॉन्च हो चुका है, जिसको कोर्स ज्वाइन करना है सर वो कोर्स ज्वाइन कर सकता है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज की वीडियो आपका एग्ज़ाम रेगुलर कॉलेज के स्टूडेंट का ख़त्म हो चुका है, तो इसीलिए आपके जो नेक्स्ट सेमेस्टर है, सेमेस्टर जिन्होंने चार के एग्ज़ाम दे दिए हैं, सेमेस्टर पाँच की बात कर रहा हूँ, सेमेस्टर पाँच के syllabus आ चुका है आपका। कुछ syllabus सब्जेक्ट्स के अंदर आपके कोर सब्जेक्ट्स होते हैं और कुछ आपके ऑप्शनल होते हैं, डिपेंड ऑन आपके कॉलेजेस में क्या-क्या दिए जाएंगे। और जो sol के स्टूडेंट है अभी उनका एग्ज़ाम आना है, कब आना है? जुलाई में। उनके बाद उनका भी syllabus सेम ही रहने वाला है, कोई चेंज नहीं है। तो काफ़ी सारे बच्चों के पास में भी अभी ना आया हो, आठ से दस दिन में या फिर चार से पाँच दिन में, दो से तीन दिन में, या मे भी शायद पहले ही कोर्स चूज करने के लिए उनको फॉर्म मिल चुके होंगे, उन्होंने भरा होगा और शायद अभी डिसाइडेड नहीं कर पा रहे कि सर कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हमें लेने चाहिए जो हमें फ्यूचर आस्पेक्ट से रिलेटेड बेटर हमारे लिए रहेगा। तो मैं अनुज कुमार सिंह शिक्षा धाम में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम इन्हीं सारी बातों पर डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन सा syllabus क्या होगा हमारा सेमेस्टर पाँच में। तो सबसे पहले मैं अगर सेमेस्टर फाइव के आपके syllabus की मैं बात करूं तो ये कुछ एक आपके syllabus का एक पूल बनाया हुआ है जो आपके सामने दिख रहा है। मैं एक एक करके डिस्कस कर लेता हूं। तो सबसे पहले हमारे कुछ कोर सब्जेक्ट्स हैं। अब कोर का मतलब है इसके अंदर आपको ऑप्शंस नहीं मिलेंगे और इस ये सब्जेक्ट हर किसी को मिलेगा, चाहे sol का बच्चा हो चाहे आपका रेगुलर का, क्योंकि मैं bcom ऑनर्स की बात कर रहा हूँ, एनसी वेब के अंदर तो ऑनर्स होता ही नहीं है। पहला सब्जेक्ट आपका कोर के अंदर डाला गया है इनकम टैक्स। बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट्स है। अभी मैं इनकम टैक्स का आपका टेन ईयर जो था वो भी रेडी मैं कर चुका हूं और बहुत जल्दी मार्केट में भी आ जाएगा आप सभी स्टूडेंट के लिए। बुक्स वगैरह मैंने कंफर्म किया क्योंकि कौन-कौन से बुक्स लगेंगी वो भी मैं बता दूं आपको। तो इसके अंदर जो आपका बुक्स रहता है ना, that is आपका ग्रीस आहूजा, ग्रीस आहूजा और शिवदास का टेन ईयर। तो बुक्स अभी अवेलेबल नहीं होगा, पर don't worry, मैं आपको इनकम टैक्स जो पढ़ाऊंगा वो पढ़ाऊंगा अकॉर्डिंग टू जो हमारा आने वाला एग्जाम में टॉपिक है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। जब बुक्स आ जाएगा तो फिर बुक से भी टैली कर लेंगे हम। अगला एक सब्जेक्ट है आपका बिजनेस इकोनॉमिक्स। ये इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट्स है। आपने अभी तक इकोनॉमिक्स नहीं पढ़ा, शायद किसी ने पढ़ा हो तो ये इकोनॉमिक्स है, इसके इंडेक्स में आपको पता चल जाएगा। मैनेजमेंट अकाउंट बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है।
लेकिन हाँ अगेन आपका जो सेमेस्टर पाँच है वो काफ़ी टफ होने वाला है, जिसके अंदर आपका इनकम टैक्स एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। मैं इसके इंडेक्स भी मैंने पूरे बना दिए हैं कि कैसे कैसे क्लासेस होंगे और किस तरीके से आप सभी बच्चों को पढ़ाया जाएगा। इसके साथ ये तीन तो हो गए कोर, टोटल सब्जेक्ट कितने होते हैं आपके? सात सब्जेक्ट होते हैं, जिसमें से तीन तो आपको पता ही लग गया। अब इनमें से कोई एक सब्जेक्ट्स आपको चूज करने के लिए दिया जा रहा है कि कोई चूज करे, तो मैं उन सब्जेक्ट्स को आपको बताऊंगा जिसका स्टडी मटेरियल भी अवेलेबल है और हमारे फ्यूचर से रिलेटेड अच्छा भी है। अगर फ्यूचर से रिलेटेड अच्छा है और, और कोई स्टडी मटेरियल कुछ नहीं मिलता, फिर आपके लिए प्रॉब्लम है वो सब्जेक्ट। तो आपके पास देखिए सबसे पहले fundamental of HRM, project management, digital market, ethic and governance, consumer affairs. तो आप एथिक्स ले सकते हैं, गवर्नेंस, कंज्यूमर अफेयर्स, एक ये दो, इन दोनों में से वैसे हालांकि डिजिटल मार्केटिंग बहुत बच्चों का हो सकता है ऑप्शन में चॉइस हो, बट मैं कहूंगा कि ये दोनों सब्जेक्ट्स आपके कॉमर्स से रिलेटेड हैं, तो आप इसको चूज कर सकते हैं। हाँ, जिनको आगे एमबीए वगैरह करना है वो एचआरएम की तरफ भी देख सकते हैं। मैं आपको कोर्स के अकॉर्डिंग बना रहा हूं। तो वैसे हालांकि आगे एमबीए में एथिक्स भी आएगा, आगे एमबीए में कंज्यूमर अफेयर्स एंड आपका ये थर्ड सब्जेक्ट भी आएगा, डिजिटल मार्केटिंग भी आ जाता है, लेकिन जो मेन आपको रहेगा ये दोनों पे फोकस करिएगा। और मैं एथिक्स एंड गवर्नेंस की हमारे पास क्लासेस भी अवेलेबल मिल जाएंगी आपको, और बुक्स वगैरह भी इजीली अवेलेबल हो जाएगा। हो गए कितने सब्जेक्ट बताओ आप? तीन सब्जेक्ट ये थे और एक ये, चार सब्जेक्ट हो गया। पांचवा कहा गया, इसमें से फिर से एक पूल में से एक और चूज कर लो। इसमें काफी सारे जैसे ऑर्गेनाइजेशन, डेमोक्रेसी, इंटरनेशनल फाइनेंस है आपका, कंज्यूमर अफेयर्स। देखिए सब्जेक्ट ये भी अच्छा है इंटरनेशनल फाइनेंस, बट इसका आपको स्टडी मटेरियल, कोचिंग और बहुत सारी चीजों में दिक्कतें फेस करना पड़ेगा। अगर आप सेल्फ कर सकते हैं तो फिर आप जा सकते हैं इसके साथ। इसके बाद कंज्यूमर अफेयर्स, तो ये यहाँ पे ले लिया आपने तो यहाँ पे लेने की जरूरत मिलेगा नहीं। आपका accounting for merger and acquisition, again ये थोड़ा सा टफ है और इसका भी आपको स्टडी मटेरियल मिलेंगे, लेकिन वो सीए वाले मिलेंगे आपको, क्लासेस वगैरह ऐसा नहीं मिलेगा bcom बेसिस पे। हाँ, ऑडिटिंग ले लो, बहुत अच्छा सब्जेक्ट है, इसका आपको सारा स्टडी मटेरियल और क्लासेस भी मिल जाएंगी। Export import management, public administration, business tax procedures and management, एक ये देखो इसका स्टडी मटेरियल आ जाता है तो मैं सजेस्ट करूंगा ये ले लो, नहीं आता है तो फिर भैया आप इसमें ऑडिटिंग ले लो, जिसका study material, ten year classes, YouTube पे वीडियो, सब कुछ आपको मिल जाएगा इजीली, जो बेटर रहेगा। क्योंकि मैं आप सभी स्टूडेंट को वो सब्जेक्ट्स गाइड करूंगा जिसके लिए आप परेशान ना हो और बेटर भी हो। तो पहले पूल में से आप क्या ले सकते हैं, एथिक्स एंड गवर्नेंस ले सकते हैं। दूसरे पूल में से क्या ले सकते हैं आप, ऑडिटिंग ले सकते हैं। और जो ये तीन कोर है तो मैं इसमें तो कोई कमेंट ही नहीं कर सकता कि भैया ये लो या ये नहीं लो, ये तो सबके लिए कॉमन है।
अगला देखा जाए, इसमें से एक और चूज करना है तो फिर अगेन सारे सब्जेक्ट्स आ गए आपके, तो इसके अंदर आप इन्वेस्टिंग इन स्टॉक मार्केट, ये सब्जेक्ट्स इंपॉर्टेंट और रियलिटी लाइफ से रिलेटेड स्टॉक मार्केट आपने सुना होगा, तो मैं आप सबको सजेस्ट करूँगा कि ये ले। अगेन इसका स्टडी मटेरियल थोड़ा हाँ टफ है मिलने में, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा ये आप ले सकते हो। बाकी सभी भी जितने सब्जेक्ट है सभी के स्टडी मटेरियल मिलने में ही टफ है, नहीं मिलेंगे आपको जल्दी से। एक सब्जेक्ट्स कॉलेज वाले आपको बताएँगे किस तरीके से होगा, किस तरीके से लेना है। तो ये पूरे के पूरे सब्जेक्ट्स हैं आपके सेमेस्टर 5 के अंदर। होपफुली आपको समझ में आया होगा और यही सब्जेक्ट प्री डिसाइडेड हैं। अब मैंने थोड़ा सा मैं जो इसमें पढ़ाने वाला हूं आपको, that is आपका इनकम टैक्स मैं पढ़ाऊंगा और मैनेजमेंट अकाउंट मैं पढ़ाऊंगा। इनकम टैक्स अगेन मैं बोलूंगा बहुत बड़ा syllabus है इसका, मैनेजमेंट अकाउंट का छोटा syllabus है। जैसे आपने अगर एफएम का किया है तो एफएम के जितना मान लो मैनेजमेंट, ये कॉस्ट का ही एडवांस वर्जन है मैनेजमेंट अकाउंट। तो कॉस्ट अकाउंटिंग का आपने पेपर दिया, पेपर भी आ, मतलब सो अच्छा ही पेपर था, ऐसा नहीं कि बहुत मुश्किल आया हो। अगला देखिए, मैंने कुछ ये चैप्टर्स बनाए हैं, इसमें भी बहुत सारे चैप्टर्स मैंने छोड़े हुए हैं, that is आपके 14, वैसे तो 20 के आसपास चैप्टर्स जाएँगे अगर और भी मैं ब्रेक करता तो, लेकिन 14 टॉपिक्स में कवर किए हैं मैंने इसको। जैसे कि सबसे पहले इंट्रोडक्शन, मैं क्लासेस जो देखिए डेट भी मैंने स्पेसिफाई कर दिया। बहुत बच्चे ना देखो, हम ऑनलाइन पढ़ा रहे हैं काफी टाइम से, अगर मैं कनेक्टेड हूं तो कई बार ऐसा होता है ना, बहुत सारी चीजें जब प्रॉब्लम फेस करते हैं तो उस प्रॉब्लम को फेस करने के बाद हमारा माइंड ग्रो होता है कि भैया ये चीजें तो ऐसे होनी चाहिए। तो पिछली बार बच्चों को जो इशू हुआ था उन चीजों को हमने इस बार सॉल्व किया है। क्या सॉल्व किया है? पिछली बार स्टूडेंट बोलते थे कि कब कौन सा चैप्टर स्टार्ट होगा, कैसे क्लास होगा, किस तरीके से होगा, तो वो सारी चीजें हमने पहले से डिसाइडेड कर ली है। सर क्या क्या डिसाइडेड कर ली है? जैसे कि आपका इंट्रोडक्शन आपका 25 जून को स्टार्ट होगा, टाइमिंग रहेगा 7:30 से 9। हाँ, इनकम टैक्स की क्लास आपकी 1.5 घंटे मिनिमम हो सकता है जून में जब मैं स्टार्टिंग करूँ तो 1 घंटे के होंगे, लेकिन जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर वहां पे 2 घंटे तक की क्लासेस देखने को मिलेंगी, क्योंकि ये टॉपिक बड़ा ही इंटरेस्टिंग भी है और लेंदी भी है, दोनों चीजें हैं, ठीक है ना। तो 2 घंटे, 1.5 घंटे, 2 घंटे मान के चलिए। 25 तारीख से मैं अपना बैच स्टार्ट कर रहा हूं, जिस बच्चे को एनरोल होना है एनरोल हो सकते हैं। और देखिए पहला चैप्टर देखिए समझिएगा मैंने क्या इस बार स्ट्रेटेजी फॉलो किया कि स्टार्ट इस दिन चैप्टर होगा, एंड इस दिन होगा, कितनी क्लासेस लगेंगी पहले से ही आपको पता है। टैक्स रेट मैं 29 तारीख को स्टार्ट करूँगा ऐसे ही, इसलिए मैंने टाइम का बाउंडेशन कहा है कि 7:30 से 9 भी हो सकता है, 10 भी हो सकता है, क्योंकि मैंने अगर 2 दिन यहाँ लिखा है तो मैं 2 दिन में खत्म करूँगा, तो हो सकता है कि 2 घंटे की भी क्लास हो जाए, 2.5 घंटे की भी, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है।
मार्जिनल रिलीफ इसके अंदर हम देखेंगे जो हमारा सरचार्ज वगैरह पे होता है वो चार और चार ये एक दिन में खत्म कर लेंगे। रेजिडेंशियल स्टेटस पाँच दिन लग जाएँगे। इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी पहले मैं करा दूँगा, छह दिन लगेंगे। डिडक्शन फिर मैं करा दूँगा, चार दिन लगेंगे, एक अगस्त से आठ अगस्त। और हाँ मजे की बात, जो एक अगस्त से आठ अगस्त आप देख रहे हो, आप बोलोगे सर ये तो आठ दिन है, लेकिन आप यहाँ चार लिख रहे हो, तो मैं क्लासेस जो लूँगा वो टीटीएस उसी के अकॉर्डिंग डेज और डेट भी मैंने बताया है। इसी तरीके से सैलरी मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, जिसमें से क्वेश्चंस आएगा ही आएगा। सैलरी में से मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें से भी क्वेश्चन आएगा। कैपिटल गेन भी इंपॉर्टेंट है, इसमें से भी क्वेश्चन आएगा। सैलरी तो एक क्वेश्चन अकेला अठारह का आएगा, कैपिटल गेन तो आपका दस का आएगा, सात नंबर। अदर सोर्सेज के छोटे छोटे क्वेश्चंस बन के आएँगे। सेटअप एंड कैरी फॉरवर्ड तीन दिन, clubbing of income, agriculture of income यानी खेती से, पीजीबीपी काफी बड़ा है बारह दिन, तो सबसे बड़ा चैप्टर सैलरी और ये है। इंडिविजुअल असेसमेंट यानी सभी का टैक्स कैसे निकाला जाए, ये ये टोटल 66 डेज का प्रोविजन मैंने रखा है। इसके साथ अगर मैं देखूँ तो आपके कॉलेज के अंदर इंटरनल होंगे, उसके अंदर आईटीआर पूछा जाएगा, वो पूरा एक अलग चैप्टर है। और साथ के साथ कुछ एक पॉइंट्स और भी आपको इस चैप्टर में सीखने पड़ेंगे, जैसे कि केस स्टडी का अलग चैप्टर है जो है। तो ये पूरा का पूरा प्लान है। तो इस बार जो हम इनकम टैक्स पढ़ेंगे या फिर मैनेजमेंट अकाउंट पढ़ेंगे, तो मैनेजमेंट अकाउंट का भी अगर मैं बात करूँ तो उसके अंदर पाँच ही चैप्टर है मैनेजमेंट अकाउंट में। अगर मैं आपको मैनेजमेंट अकाउंट की बात करूँ तो जस्ट पाँच चैप्टर है, छोटा सा syllabus है लेकिन टेक्निकल है। एक एक चैप्टर के अंदर आपको हो सकता है कि 50 से 60 100 क्वेश्चन भी इवन देखने को मिल जाएँगे उसके अंदर। 50 क्वेश्चन तो है ही मिनिमम। तो वो कैलकुलेशन बेस है, उसमें कोई फॉर्मेटिंग नहीं है। तो बस मुझे आपको यही बताना था। जिस बच्चे को अभी आपका syllabus देख लीजिए, कॉलेज में आया होगा तो अपने अकॉर्डिंग लीजिएगा, बाद में नहीं तो प्रॉब्लम होता है। अब हमारा कोर्स भी लॉन्च हो चुका है, जिसको कोर्स ज्वाइन करना है सर वो कोर्स ज्वाइन कर सकता है। जो बच्चे यूट्यूब पे पढ़ेंगे, सब्सक्राइब अगर कर रखा है तो आपको जरूर वीडियो आपको यूट्यूब पे भी मिलने वाला है। हमारा टारगेट है कि हम अक्टूबर नवंबर में आपके एग्जाम हो जाते हैं, नवंबर दिसंबर जो भी मानो, अक्टूबर एंड तक हार्डली हम आपका syllabus इस बार खत्म करें। इसके अंदर इस बार हमने और थोड़ी बहुत एनहांसमेंट करी है। एक तो डाउट को लेके कि डाउट के लिए पहले से ही नंबर अलॉट कोर्स बन चुके हैं, कोर्स बहुत बच्चों ने एनरोल भी कर लिया है, तो डाउट के नंबर उन बच्चों को मिल चुके हैं। प्लस लाइव क्लासेस पहले कई बार डिले हो जाया करता था, तो इस बार लाइव क्लासेस डिले नहीं होने वाला, ऑन टाइम पे होगा, क्योंकि कुछ हमने खुद के लिए रूल्स एंड रेगुलेशन बनाया है ताकि हर टीचर अपने टाइम पे एक स्टूडियो का और प्रोविजन मैंने किया है ताकि क्लासेस जो डिले होती थी वो ना हो पाए, ठीक है ना। तो लाइव क्लासेस हैं सर, बुक्स वगैरह आपको जैसे मैंने पिछली बार रिकमेंडेशन बुक किया था, मैं गिरीश आहूजा को रेफर करूँगा जिसको पढ़ सकते हो। एक और बुक है आ, सिंघानिया, तो सिंघानिया का भी आप ले सकते हो, लेकिन कॉलेज में ज्यादा गिरीश आहूजा और सिंघानिया मिक्स टाइप का रहता है।
इसके बाद टेन ईयर, टेन ईयर देखो आपका रेडी हो रहा है, अभी हुआ नहीं है रेडी, मैंने अभी पेपर लिखने चालू किए हैं, तो आठ से दस दिन में टेन ईयर भी मार्केट में आ जाएगा। तो इस बार मैं टेन ईयर के लिए, इसके लिए आपके इंटरनल के लिए प्री रिकॉर्डेड पहले ही आपको मिल जाएंगे, जिससे कि आप अपना इंटरनल अच्छे से दे सकते हो, जैसे कि पहले कॉस्टिंग में रहा था। तो होपफुली आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। आपका syllabus मैं दिखा दूं, लिख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। तो इस चैनल से आपको अगर वर्थ मिलता है, अगर बेनिफिट मिलता है, नॉलेज मिल रहा है, तो ज़रूर चैनल को लाइक भी करें और सब्सक्राइब भी करें। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और लाइव क्लास स्टार्ट होने वाला है, that is आपका चौबीस तारीख को। चौबीस तारीख को मिलते हैं हम लाइव क्लास में। Thank you so much.